टूटू ने जब ये सुना कि ये जंगली लोग इनको खाने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो उसकी तो जान ही निकल गई। उसने स्वीटू को उठाया, स्वीटू उठ जाओ, अभी सोने का वक्त नहीं है। स्वीटू ने कहा, अरे सोने दो ना टूटू, कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हो, सो जाओ, मैं बहुत थकी हुई हूँ, मैं नहीं उठ रही। टूटू ने कहा, स्वीटू बाजी अगर आप अभी नहीं उठी ना तो हमेशा के लिए सोती रह जाएंगी, प्लीज मेरी बात सुनिए। स्वीटू आंखें मलती हुई उठी और बोली, क्या मुसीबत है टूटू, अच्छा भला सो रही थी, क्यों उठा दिया? मुझे पता है तुम्हें वॉशरूम जाना होगा, है ना? टूटू ने कहा, जी मुझे वॉशरूम जाना है। नहीं नहीं, मैंने आपको इसलिए नहीं उठाया, सॉरी, वो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जंगली लोग आदमखोर हैं। मैंने अभी अभी सुना कि यह हमें खाने का प्रोग्राम बना रहे हैं, इनका बेटा लेदर फेस आएगा तो ये उसके साथ मिलके हमें मार डालेंगे, प्लीज़ मेरी बात का यकीन करें स्वीटू बाजी। स्वीटू ने कहा, ओह नो टूटू, हम किस मुसीबत में फंस गए। अच्छा दरवाज़ा खोल के देखो, हमें यहाँ से फौरन भागना होगा। इन आदमखोरों के घर में खिड़कियां नहीं थीं। टूटू और स्वीटू आहिस्ते आहिस्ते आगे बढ़े और चुपके से दरवाज़ा खोल के देखने लगे कि बाहर हो क्या रहा है। प्यारे दोस्तों, ये है Season 5 की एपिसोड सेवन। अगर आपने पिछले छह पार्ट नहीं देखे हैं तो पहले वो जाके देख लें ताकि आप स्टोरी फुल एंजॉय कर सकें। बूढ़ा जंगली आदमी दरवाजे के साथ एक पलंग पर लेटा हुआ था। टूटू और स्वीटू को लग रहा था कि ये गहरी नींद में है, मगर ऐसा नहीं था। टूटू और स्वीटू को डर लग रहा था। वो लोग ये सोच रहे थे कि सामने दरवाजे तक अगर वो लोग पहुंचे तो कहीं ऐसा ना हो कि बूढ़ा आदमी उठ जाए। मगर फिर उन्होंने हिम्मत करके आहिस्ते आहिस्ते आगे बढ़ना शुरू किया। टूटू और स्वीटू को जंगली औरत नजर नहीं आ रही थी। उन लोगों को लगा कि वो घर से बाहर होगी, अभी मौका अच्छा है घर से बाहर भागने के लिए। मगर अचानक वो बूढ़ा आदमी करवटें बदलने लगा और थोड़ी थोड़ी आंखें खोल करके भी इधर उधर देख रहा था। टूटू और स्वीटू दरवाजे के इतने करीब आ चुके थे, मगर उस जंगली आदमी ने अपनी आंखें खोल ली और अब इन लोगों को लगा कि ये लोग तो अब पकड़े ही गए। मगर फिर अचानक उसने अपनी आंखें बंद की और गहरी नींद में चला गया। शुक्र है अब स्वीटू और टूटू सामने का दरवाजा खोल करके इस घर से भागने में कामयाब हो जाएंगे। स्वीटू ने टूटू के कान में आहिस्ते से बोला, दरवाजा खोलो। टूटू ने जैसे ही दरवाजे को धक्का दिया, क्या हो रहा है ये? तुम लोगों ने हिम्मत कैसे की बाहर भागने की? अब तुम लोगों को मार डालूंगी मैं। जंगली आदमी भी उठ गया और बोला, क्या ये लोग भागने का सोच रहे थे? कैसे हिम्मत की इन लोगों ने? क्या सोचा तुम लोगों ने, कितनी आसानी से यहाँ से भाग करके चले जाओगे? हाँ बोलो। स्वीटू ने कहा, नहीं नहीं, हम बाहर भागने का बिल्कुल भी नहीं सोच रहे थे, आपको गलतफहमी हो रही है। असल में आप नज़र नहीं आ रही थी ना, तो हमने सोचा आपको ढूंढें, आपसे काम था।
जंगली औरत ने कहा, अच्छा बाहर भागने का नहीं सोच रहे थे, मुझसे काम था। क्या काम था मुझसे, जल्दी बताओ। टूटू ने कहा, नहीं वो मुझे वॉशरूम जाना था, इसलिए वॉशरूम ढूंढने के लिए हम घर से बाहर जा रहे थे। वो प्लीज हमें मत खाइएगा प्लीज। जंगली आदमी ने कहा, मुझे लगता है ये लोग झूठ बोल रहे हैं और इनको अब पता चल ही गया है कि हम इनको खा लेंगे। वैसे भी पानी गर्म हो गया है तो अब इनको पका लेते हैं, लेदर फेस का वेट नहीं करना चाहिए, बहुत देर हो गई है, चलो आ जाओ। टूटू और स्वीटू बहुत बुरी जगह फंस चुके थे और अब इनका बचना बहुत ही मुश्किल था। टूटू और स्वीटू पीछे हटते जा रहे थे। अब इनके पास भागने का कोई भी रास्ता नहीं था। ये दोनों उस हांडी के पास पहुंच गए जिसमें ये आदमखोर इनको डाल के पका करके खा जाएंगे। फिर अचानक दरवाजे पे दस्तक हुई तो जंगली औरत बोली, लगता है हमारा बेटा लेदरफेस आ गया है। जंगली आदमी ने कहा, अंदर आ जाओ लेदरफेस, तुम्हें दरवाजा खटखटाने की क्या जरूरत। जब दरवाजा खुला तो सामने Granny थी। हेलो, एक्सक्यूज मी, मुझे जरा प्यास लग रही है, क्या पीने के लिए पानी मिल जाएगा? हाँ? मम्मी डैडी और दादी भागते हुए उसी जगह पे आ गए जहां पर दादा पानी में गुम हो गए थे। मम्मी ने कहा, ये तो वही जगह लग रही है जहां हम पानी में कूदे थे और जहां पर मगरमच्छ थे, मगर यहाँ पर पापा तो है ही नहीं। डैडी ने कहा, देखो ये मगरमच्छ कितने मोटे लग रहे हैं, मुझे लग रहा है कि इन मगरमच्छों ने हमारे पापा को खा लिया। दादी ने कहा, प्लीज ऐसे मत बोलो, ये मगरमच्छ तो पहले ही बहुत मोटे थे, अभी देखो ये हम पर दोबारा हमला करने के लिए आ रहे हैं, भागो यहाँ से। अपनी जान बचाते हुए मम्मी डैडी और दादी वहां से फौरन से भागे, मगर उन्हें दूर से किसी की आवाज आ रही थी, कोई उन्हें आवाज दे रहा था। ये कौन है? अरे दरिया के किनारे, दरिया के किनारे ये तो मैंडी है जो इन्हें बुला रही थी।
हेलो, इधर देखें, मैं आ गई हूँ आप लोग की मदद के लिए।
हेलो, अरे शुक्र देख लिया। मैंडी को यहाँ पर देख करके ये तीनों खुश हो गए कि शुक्र है कोई तो इनकी मदद के लिए आया। मैंडी ने कहा, आप लोग वहीं पे रुकें, मैं दरिया पार करके आप लोगों के पास आती हूँ। मैंडी फिर दरिया के अंदर चली गई। उसे नहीं पता था कि ये दरिया मगरमच्छों से भरा पड़ा है। मम्मी डैडी और दादी ने चीखना शुरू किया, मैंडी वापस जाओ, मगरमच्छ हैं दरिया में, मगरमच्छ हैं, प्लीज वापस चली जाओ। मैंडी ने जब ये सुना तो उसकी तो जान ही निकल गई। वो फौरन से दरिया से निकल करके भागी, इससे पहले कि मगरमच्छ उसे पकड़ लें। मैंडी मगरमच्छों से बाल बाल बच गई। दादी ने कहा, मैंडी तुम दरिया के साथ साथ चलती रहो, हो सकता है आगे जाकर के कोई रास्ता मिल जाए तो तुम हमारे पास आ जाओ, हमें उस तरफ जाना है, हम दादा को और स्वीटू और टूटू को ढूंढ रहे हैं, ठीक है? मैंडी उन लोगों के पास नहीं आ सकी, इसकी वजह से वो लोग सब उदास हो गए, मगर हो सकता है आगे जाके कोई रास्ता मिल जाए। Granny बोली, अरे ये क्या, स्वीटू और टूटू यहाँ पे? मैं तो जंगल में ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गई। मेरी किस्मत कितनी अच्छी है जो सीधा तुम्हारे पास आ गई। <laughs> <laughs> आ जाओ अब मेरे पास, शाबाश। जंगली औरत बोली, कौन हो तुम और ऐसे कैसे तुम्हें दे दें बच्चे? ये ये बच्चे अब हमारे हैं और इन्हें हम ही खाएंगे। जंगली आदमी ने कहा, मैं समझ गया ये कौन है। बच्चों ने बताया था ना कि एक Granny इनके पीछे लगी हुई है जो इनको खाना चाहती है, तो ये वही है। Granny, अगर तुम्हें अपनी जिंदगी प्यारी है ना तो यहाँ से चली जाओ, इससे पहले कि मेरा बेटा लेदर फेस आ जाए, फिर वो तुम्हें नहीं छोड़ेगा। टूटू और स्वीटू को तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो एक के बाद एक किस मुसीबत में फंसते चले जा रहे हैं। फिर वो भाग करके कमरे में बंद हो गए। Granny ने कहा, तुम लोगों की ऐसी की तैसी, अभी बताती हूँ तुम लोगों को। फिर Granny ने उन दोनों जंगलियों पे हमला कर दिया, मुक्कों और लातों की बारिश कर दी। Granny इन दोनों से ज्यादा ताकतवर थी, इसलिए ये दोनों इसका मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। Granny ने इन दोनों को इतना जोर का मारा कि दोनों दूर जाके गिर पड़े। <laughs> बड़ा है मुझसे मुकाबला करने वाले, इन बच्चों को तो मैं ही खाऊंगी। अब Granny को रोकने वाला कोई भी नहीं था। Granny आगे बढ़ी और देगची में झांकने लगी। Granny बोली, बड़े मजे का सालन लग रहा है, मगर मुझे तो बच्चे कच्चे ही पसंद हैं। <laughs> कहाँ हो तुम लोग? दरवाजा खोलो। स्वीटू और टूटू दरवाजे के साथ लग करके खड़े हुए थे ताकि Granny धक्का देकर के दरवाजा ना खोल ले। Granny ने कहा, प्यारे बच्चों, दरवाजा खुद से खोल दो, वरना मैं लात मार के दरवाजा तोड़ डालूंगी। <laughs>
Do you want to play hide and seek? <laughs> Where are you?